सो गाइज़ आज हम यहाँ पे wall cutting करने आए हुए हैं। इस साइड जो आप घर देख पा रहे होंगे ये हमारा वायरिंग कंप्लीट हो चुका है। बगल में जो आप देख पा रहे होंगे इसके बगल में ये एक कमरा है और ये एक गली टाइप का है, और ये एक कमरा, ये एक कमरा और ये एक कमरा। इस साइड तीन कमरा है जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। इस साइड हमारा तीन है और इस साइड हमारा एक है, मतलब चार गो यहाँ पे है, तो चारों हमारा किचन है। और ये जो आप देख पा रहे होंगे बाथरूम, इस बाथरूम में कुछ हमें मतलब काम करने का जो तरीका है, इस घर में काम किए हैं जो Electrician, उसका जो काम करने का तरीका है वो हमको बहुत गलत लगा। इसलिए हम सोचे क्यों ना आप लोग के साथ शेयर किया जाए, जिससे आप लोग इस तरीके की गलती ना करें। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं कि किस तरीके का गलती यहाँ पे हुआ है। तो यहाँ पे आप देखेंगे गाइस तो बाथरूम के जितने भी लाइट्स पॉइंट है प्लस गीजर वगैरह सारा कुछ यही से वायर्स गया हुआ है। आप लोग को दिखाते हैं। ये जो आप ढाई एम एम देख पा रहे होंगे गाइस, ये गीज़र के लिए सिर्फ गया हुआ है, सिंगल वायर। और इस गीज़र में न्यूट्रल भी ज़रूरत पड़ता है, जिसमें डेढ़ एम एम वायर का यूज़ किया गया है। आप लोग को देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आप लोग को दिखा रहे हैं ये हमारा डेढ़ एम एम है और जो रेड वायर है वो हमारा ढाई एम एम है, जो कि जो गीज़र का सॉकेट है उसमें डायरेक्ट गया हुआ है। तो कुछ इस तरीके का यहाँ पे वायरिंग किया गया है गाइस। लेकिन यहाँ तक तो लगभग लगभग ठीक है, ठीक नहीं कर सकते हैं, सिर्फ ये सिंगल है। लेकिन यहाँ से इस साइड वायर आने वाला है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे पाइप निकाला हुआ है बाथरूम के लिए। तो यहाँ तो सिंगल सिर्फ फेस को लिया हुआ है ढाई एम एम, न्यूट्रल को ढाई एम एम लिया ही नहीं। लेकिन जहाँ से ये मतलब जो सब पावर सप्लाई लेने वाला है, मतलब यहाँ से निकाला हुआ है बाथरूम के लिए, तो यहाँ पे आप देखेंगे इस तो यहाँ पे डेढ़ एम एम का वायर का यूज़ किया गया है। तो यहाँ पे कहाँ ढाई एम एम दे के कुछ फ़ायदा क्या हुआ गाइस, यहाँ पे तो डेढ़ एम एम है, उधर ढाई एम एम है, इससे हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो यहाँ पे डेढ़ एम एम दिया है और उस साइड भी, उस साइड भी आपको दिखाते हैं। उस साइड जो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, यहाँ पे देख पा रहे होंगे पाइप जैसा निकला हुआ है, वहाँ पे, वहाँ पे भी डेढ़ एम एम का ही वायर निकला हुआ है गाइस, जो कि इस साइड तीन वो हमारा किचन बनने वाला है, ये एक और ये एक और ये एक, और इस साइड का तो बाथरूम से अटैच रहेगा, किचन है। तो यहाँ से हमारा एक गीज़र भी चलेगा, एक बाथरूम भी, मतलब इंडक्शन वगैरह सारा कुछ चलने वाला है डेढ़ एम एम से गाइस। और उस साइड भी डेढ़ एम एम ही है, जो कि तीनों किचन में डेढ़ एम एम का ही वायर जाएगा। तो इन सबको छोड़ के आप लोग को घर की ओर भी दिखाते हैं कि किस तरीका इधर वायरिंग किया गया है, उसके बाद आप लोग को बाहर साइड का दिखाएंगे। तो अंदर की हम घुसते हैं तो यहाँ पे ही शुरू में ही यहाँ पे किचन है सामने में। तो किचन में कुछ इस तरह का वायरिंग किया गया है, दिखाते हैं आप लोग को। फ्रंट में ही हमारा जो लाइट बोर्ड है, यहाँ पे एट मॉडलर का स्विच प्लेट लगा हुआ है, जो कि लाइट वगैरह सारा कुछ यहीं से ऑपरेट होने वाला। और एक सॉकेट है यहाँ पे, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। और स्लैब की बात करें तो गाइज़ यहाँ पे एक भी बोर्ड नहीं है, किचन में सिर्फ एक ही को बोर्ड है, जो कि लाइट बोर्ड ही ऑपरेट होगा।
तो यहाँ पे इंडक्शन मिक्सर विक्सर चलाने के लिए कोई भी ऑप्शन नहीं है गाइज, यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा बोर्ड नहीं है। और इस तरीके का यहाँ पे पॉइंट्स दिया गया है, देख सकते हैं। यहाँ पे आप गौर से देखिएगा तो यहाँ पे सिर्फ लाइट का ही बोर्ड दिया गया है, बाकी इंडक्शन वगैरह मिक्सर विक्सर चलाने के लिए आपको एक ही स्विच मतलब सॉकेट का इस्तेमाल करना होगा। तो सिक्स एम्पियर का सॉकेट दिया हुआ है, कैसे चलेगा गाइज। सो किचन का तो आप लोग देख लिए, और हॉल का भी थोड़ा आपको दिखाते हैं। ये हमारा हॉल है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे। यहाँ पे हमारा दो मतलब दो गो मतलब ये मतलब दो भाई का अलग-अलग यहाँ पे बनाया हुआ है। सो दो गो हॉल है। तो यहाँ पे हॉल में भी आर्ट मॉडलर का ही बोर्ड का यूज़ किया गया है। और इस जगह पे हमारा लगेगा एलईडी टीवी, और उसके लिए यहाँ पे बोर्ड दिया गया है दो गो सॉकेट। और ये नीचे वाला बोर्ड हमको समझ में नहीं आ रहा किस लिए है, होम थिएटर के लिए भी हो सकता है, फ्रिज वगैरह के लिए भी। और इस साइड हमारा टीवी लगने वाला है। और यहाँ पे पॉइंट्स कुछ इस तरीके का गया है, देख सकते हैं। बैंड का तो प्रयोग ही नहीं किया गया है, क्या बोले। यहाँ पे सर्कुलर बॉक्स जितना हो सके मतलब बैंड का काफ़ी कम से कम यूज़ किया गया है। और यहाँ पे एक ही फ़ैन है हॉल में, देख सकते हैं, जो कि वो अभी साइड में है, मिडिल में नहीं है। तो कोई दिक्कत नहीं, एडजस्ट कर लेंगे शायद घर वाला। तो यहाँ पे अब देखिए गाइस, यहाँ पे तीन गो सर्कुलर बॉक्स ठोक दिया है और इस साइड भी तीन गो है। इन सबको छोड़ के इस साइड ही देखते हैं। यहाँ पे तीन गो बॉक्स किस लिए दिया है पता नहीं। यहाँ पे इसका एक बॉक्स से काम नहीं निकल रहा था गाइस, इसलिए तीन तीन गो बोर्ड ठोक दिया। देख रहे हैं यहाँ पे सर्कुलर बॉक्स ठोक दिया है। और इस साइड भी देखिए तीन गो सामने में, देख के चक्कर आ रहा है, पता नहीं क्या प्रॉब्लम था उसको बैंड देने में। तो तीन तीन बोर्ड ठोक दिया है यहाँ पे, मतलब सर्कुलर बॉक्स। और भी दिखाते हैं आपको गाइस, ये तो कुछ नहीं है। यहाँ भी देखिए, यहाँ भी वायर पार हुआ है, जो कि बैंड यहाँ पे तो लग ही नहीं रहा है। और यहाँ से भी देखिए, यहाँ पे सीट लगा हुआ है, उसके बाद ऊपर साइड गया हुआ है, ऊपर साइड सीढ़ी की ओर। तो कुछ इस तरीके का वायरिंग है, यहाँ पे देख सकते हैं। इस तरीके से इधर से पार हुआ है, क्या किया है पता नहीं। और इधर भी दिखाते हैं, मतलब यहाँ पे दो भाई रहने वाले हैं, तो उसके लिए अलग-अलग पार्टीशन किया हुआ है। सो सेम जैसे उसमें किया हुआ है, सेम इसमें भी वैसे ही किया हुआ है। देख सकते हैं तीन तीन गो करके सर्कुलर बॉक्स एक ही जगह में ठोका हुआ है। वहाँ पे बैंड का तो कोई नामो निशाने नहीं है। यहाँ भी देखिए किस तरीके से दो गो सर्कुलर बॉक्स लगा दिया है, क्या बोले, कुछ बोलने का बचा है ही नहीं। सो यही सब हम देखें तो क्यों न सोचे आप लोग के साथ शेयर किया जाए कि इस तरीके के Electrician भी होते हैं जो कि काफ़ी फिनिशिंग के साथ वर्क करते हैं। और एमसीबी को दिखाते हैं गाइस किस तरीके है। किचन, हॉल, रूम सबका सिक्स एम्पियर बी टाइप का यहाँ पे एमसीबी लगा हुआ है और स्टैंडर्ड कंपनी का एमसीबी लगा हुआ है गाइस। और डीपी को देखिए गाइस, डीपी दबा हुआ है, डीपी दबा हुआ है, इसको आप ऑफ भी नहीं कर सकते हैं, डीपी दबा हुआ है, हमेशा ऑन ही रहेगा। और स्टैंडर्ड कंपनी का यहाँ पे एमसीबी है। सो स्टैंडर्ड कंपनी का आपने यूज़ किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। यहाँ भी वैसे ही वायरिंग किया गया है, देख सकते हैं।
और इसमें भी देखते हैं कौन सा कंपनी का ब्रांड का लगा हुआ है एमसीबी। सो स्टैंडर्ड कंपनी का हम तो मतलब नया नया देख रहे हैं इसका अभी हम यूज़ नहीं किए। आप यूज़ किए हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि किस तरीके का एमसीबी रहता है। और यहाँ भी देखेंगे तो यहाँ भी सिक्स एम्पियर का ही है स्टैंडर्ड ब्रांड का, यहाँ पे देख सकते हैं। और डीपी भी देखिएगा, इस डीपी एकदम दबा हुआ है, ये तो ऑफ है नहीं होगा, फिक्स है। सो कुछ इस तरीके यहाँ पे वायरिंग किया गया है। सीढ़ी का नीचे में इन्वर्टर है, ठीक है चलेगा। यहाँ पे क्या हुआ कि सर्कुलर बॉक्स का बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया है, जो कि दिखने में काफ़ी भद्दा टाइप का लग रहा है। देख सकते हैं गाइस, काफ़ी भद्दा लग रहा है कि नहीं, आप ही लोग बताइए कुछ इस तरीके का। सो इसमें तो बैंडे यूज़ ही नहीं किया है। और कमरा का भी दिखाते हैं आपको, मतलब हॉल में एगो, तो ये हमारा रूम का बोर्ड दिखा रहे हैं। यहाँ भी आर्ट मोल्डर का बोर्ड है। और कुछ इस तरीके का यहाँ पे पॉइंट्स वगैरह दिए हुए, एक रूम में तीन पॉइंट्स दिए हुए, जो कि नॉर्मली लगता ही है। तो कुछ इस तरीके का यहाँ पे पॉइंट्स वगैरह दी हुई है। और ऊपर में सीलिंग रोज़ लगा हुआ है, फैन बॉक्स नहीं लगा हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं। तो रूम में आप गौर करेंगे गाइस तो कहीं भी आपको बोर्ड नहीं दिखेगा, सिर्फ लाइट बोर्ड ही दिखने वाला है, सिर्फ एक ही गो जो कि फ्रंट में लगता है लाइट के लिए, यहाँ पे वही आप लोग को सिर्फ देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे एक भी एक्स्ट्रा बोर्ड्स वगैरह नहीं है। अगर पर्सनल टीवी वगैरह रहे, बेड के लिए भी पर्सनल रहता है, वो भी नहीं है। देने का तो बहुत बोर्ड लगते हैं कमरे में, तीन चार से तीन चार को कम से कम बोर्ड लग जाते हैं। और इसका मिडिल भी यहाँ पे देखिए सही से नहीं निकाला है, तो यहाँ पे मिडिल तो यहाँ अलग से मतलब इस जगह पे आता हमारा, तो यहाँ भी मिडिल नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, ये सब चल जाता है थोड़ा बहुत। लेकिन गाइज़ अब अगर नापी ले रहे हैं छज्जा है तो छज्जा को छोड़ के इसका नापी लें और इसका मिडिल पॉइंट निकालें, सो ये सब चल जाएगा। लेकिन बोर्ड देखिएगा इस एक ही को है, इधर आपको कहीं भी बोर्ड नहीं देखने को मिलेगा, ना बेड के लिए अलग से, ना टीवी के लिए अलग से, कुछ नहीं, सिर्फ एक ही बोर्ड, हर एक कमरे में एक ही को करके बोर्ड दिया गया है हॉल में भी। सो यहाँ तो हमारा कटिंग का काम चल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे कटिंग हम स्टार्टिंग करने वाले हैं। ऐसा नहीं है कि हम मतलब दूसरा का काम दिखाने के लिए यहाँ आए हैं। तो बाथरूम का आप लोग को दिखाएं कि किस तरीके से यहाँ पे किया हुआ है। तीनों रूम का अभी डेढ़ एम एम से ही चलने वाला है, तो घर मालिक भी बोल रहा है चलो अढ़ाई एम एम हम नहीं बिछाएंगे, डेढ़ एम एम से ही काम चलाओ। हम लोग समझाने के बाद भी घर वाला नहीं मान रहा है। अब हम क्या ही कर सकते हैं, जो हमें कहा गया है वो करके हमें निकलना है। सो यहाँ पे आप लोग को दिखाएं, यहाँ पे दो भाई का अलग अलग पार्टीशन किया हुआ है और घ-, पूरे घर में सर्कुलर बॉक्स का इतना ज़्यादा यूज़ किया गया है गाइस, बोलिए ही मत। हम तो यही कहेंगे गाइस कि आप सर्कुलर बॉक्स इतना यूज़ ना करें, आप भले दो डबल बैंड यूज़ कर दीजिए उसमें सही है, डबल बैंड क्रॉस भी हो जाता है, लेकिन आप इतना ज़्यादा सर्कुलर बॉक्स का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करेगा, इस काम बहुत भद्दा लगने लगता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।